Tata Communications निन्यानवे दशमलव तीन करोड़ रुपए में ओएसएसई फ्रांस में शेष इकतालीस दशमलव नौ परसेंट हिस्सेदारी का करेगी अधिग्रहण। 2020 में टीसीआईपीएल ने Oasis Smart SIM Europe SAS, OSSI France और Oasis Smart eSIM PTE Limited OSEPL Oasis में अट्ठावन दशमलव एक फीसदी मेजॉरिटी इक्विटी हिस्सेदारी खरीद ली थी, जिसके चलते ओएसएसई फ्रांस और ओएसईपीएल इसकी सहायक कंपनियां बन गई थी। ओएसईपीएल ओएसएसई फ्रांस की पूर्ण स्वामित्व वाली सहायक कंपनी है। Tata Communications Tata Communications eSIM company OSSE France में बाकी बची इकतालीस दशमलव नौ फीसदी हिस्सेदारी निन्यानवे दशमलव तीन करोड़ रुपए में अधिग्रहित करोगी। कंपनी ने सोमवार को एक्सचेंजों को ये जानकारी दी है। कंपनी को उम्मीद है कि ये सौदा लगभग एक महीने में पूरा हो जाएगा। उसके बाद Tata Communications की सिंगापुर स्थित सहायक company Tata Communications International PTE, Tata Communications International PTE, TCIPL, Oasis Smart SIM Europe, Oasis Smart SIM Europe में 100 प्रतिशत इक्विटी शेयरधारिता हासिल करेगी। Tata Communications ने एक रेगुलेटरी फाइलिंग में कहा, टीसीआईपीएल ओएसएसई फ्रांस में संपूर्ण इक्विटी ओनरशिप बकाया इकतालीस दशमलव नौ फीसदी हिस्सेदारी खरीदकर टीसीआईपीएल ओएसएसई फ्रांस में अपनी हिस्सेदारी को मौजूदा अट्ठावन दशमलव एक फीसदी से बढ़ाकर एक सौ फीसदी कर देगी। बताते चलें कि 2020 में टीसीआईपीएल ने Oasis Smart SIM Europe SAS, OSSI France और Oasis Smart eSIM PT Limited OSEPL Oasis में अट्ठावन दशमलव एक फीसदी मेजॉरिटी इक्विटी हिस्सेदारी खरीद ली थी, जिसके चलते ओएसएसई फ्रांस और ओएसईपीएल इसकी सहायक कंपनियां बन गई थी। ओएसईपीएल ओएसएसई फ्रांस की पूर्ण स्वामित्व वाली सहायक कंपनी है। Tata Communications ने अपनी रेगुलेटरी फाइलिंग में कहा है कि ओएसिस के अधिग्रहण से Tata Communications Tata Communications को Tata Communications के मूव प्लेटफॉर्म के साथ Oasis eSIM RD road map के अलाइनमेंट को पूरा करने में मदद मिलेगी। बता दें कि ओएसिस ओएसिस ईएसआईएम और सिम टेक्नोलॉजी को लागू करने के लिए एडवांस्ड टेक्नोलॉजी और दूसरी जरूरी सेवाएं उपलब्ध करवाती है। इसने दुनिया भर में 350 मिलियन से अधिक ऑपरेटिंग सिस्टम कंपनी ने 100 से ज्यादा मोबाइल नेटवर्क ऑपरेटरों के साथ काम किया है।